हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है, coreldraw में रिबन जैसे स्विर्ल हुआ है वैसा डिज़ाइन आप कैसे क्रिएट कर सकते हो उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो पहले क्या है, एक एलिप्स टूल लेता हूँ, लेके ऐसे ड्रैग किया मैंने। अभी इसमें क्या है, एक बार इसको डिसेलेक्ट करो और जो यूनिट है मिलीमीटर कर लेता हूँ। मिलीमीटर करने के बाद अभी देखो विथ साइज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसको सिलेक्ट रखते हुए अभी मैं क्या करता हूँ, इसका जो विड्थ है इसको हंड्रेड किया है और जो हाइट है इसका एक थर्टी एम एम रखता हूँ। सो इतना लेने के बाद अभी इस सर्कल को क्या है, इस ओवल शेप को क्या है, ऊपर से ऐसे कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे नीचे लेके इसको क्या है माउस राइट क्लिक करता हूँ तो और एक एक कॉपी बन गया। अभी राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ दिया मैंने तो कॉपी बन गया। अभी अभी क्या है, इधर क्या है, फ्री हैंड टूल लेता हूँ, लेके इधर क्लिक करके ऐसे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ। अभी इसी लाइन को क्या है कॉपी पेस्ट करता हूँ, यानी दो लाइन है अभी इधर। शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस सर्कल को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके आर प्रेस करना है तो एक राइट में आ गया। इसी तरह क्या है, इसको सिलेक्ट करके फिर से इस सर्कल को सिलेक्ट करके सी करना है तो देखो भी ऐसे सेंटर में आ गया। ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो इन दोनों लाइन के बीच में एक लाइन ड्रॉ करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फ्री हैंड टूल ले लो, लेके अभी क्या है इधर एज पे आता हूँ। सो कंट्रोल को होल्ड करते हुए अभी देखो इस एज पे आने के बाद इधर क्लिक कर लेता हूँ। सो एक लाइन बन गया। अभी अभी क्या है, इस लाइन को सिलेक्ट रखते हुए अभी देखो इसको क्या है, इधर एज करके दिखा रहा है, इधर क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ। अभी देखो इस लाइन पे एज करके आपको दिखा रहा है, ऐसे ही ड्रैग करते जाना है। तो देखो अभी इधर क्या है, सेंटर करके जैसे ही आता है तभी मैं माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ देता हूँ। तो देखो अभी इस लाइन के सेंटर में ये आ गया। अभी अभी आपको क्या करना है, इधर कलर फिल करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर स्मार्ट फिल में आता हूँ। ये क्या है, इंटरेक्टिव फिल टूल के अंदर क्या है, इधर स्मार्ट फिल है। सो इधर क्लिक करता हूँ मैं, इस पोर्शन पे भी क्लिक करता हूँ। सो देखो भी ऐसे स्मार्ट फिल हो गया। स्मार्ट फिल यानी एक अलग ऑब्जेक्ट बनता है ऐसे, ये आपको समझ में आ गया। अभी क्या है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इन तीनों को सेलेक्ट करके इसको क्या है ऐसे इधर लाके माउस राइट क्लिक कर लेता हूँ। तो देखो भी ऐसे एक कॉपी बन गया। अभी अभी देखो इसको क्या है, डीसेलेक्ट करता हूँ। डीसेलेक्ट करके अभी देखो ये जो ऊपर का पोर्शन है इसको सेलेक्ट करके इसमें क्या है थोड़ा ऐसे अंदर की तरफ ऐसे लाता हूँ, लाके इसको क्या है माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो देखो भी और एक, एक कॉपी बन गया अभी। सो इतना डिस्टेंस लाया मैंने। सो ये आपको समझ में आ रहा है। सो अभी मैं क्या करता हूँ, ये जो बॉटम में दोनों है, दोनों ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इसको क्या है वेल्ड करना है। तो देखो अभी ऐसे ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया अभी। अभी इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके इस तरफ लाता हूँ, लाके इसको माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है। तो कॉपी बन गया। अभी इसको क्या है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मिरर कर लेता हूँ।
अभी इस नोड को होल्ड करना है। अभी देखो इधर नोड करके आपको आता है तभी होल्ड करके ड्रैग करना है। जैसे इधर स्नैप होता है नोड करके तभी आपको क्या है क्लिक को छोड़ देना है। तो देखो अभी ऐसा आ गया। एक बार इसको डीसेलेक्ट करो। अभी इस पोर्शन को और इस पोर्शन को दोनों को सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, वेल्ड करना है। सो देखो अभी ऐसे सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ। सबको सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, इस नोड को लेना है, फिर से इधर लाना है। लाके इधर क्या है माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ता हूँ। तो देखो अभी और एक ऐसे कॉपी बन गया। अभी ये समझ में आ रहा है आपको। अभी इन सबको सिलेक्ट करता हूँ। अगर आप चाहे तो इसको क्या है एंगल इस तरह रख के भी आप कर सकते हैं। अभी देखो इसको क्या है एक बार डीसेलेक्ट करता हूँ। इस पोर्शन को और इस पोर्शन को दोनों को सिलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ वेल्ड कर लेता हूँ। ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी अभी मुझे क्या है इधर कुछ कलर देना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ। लेके अभी आपको क्या करना है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे ड्रैग करता हूँ, ऐसे नीचे तक लिया मैंने। अभी इस पॉइंट को क्या है, ये जो टॉप में जो पॉइंट है इसको क्या है एक येलो शेड देता हूँ। अभी जो बॉटम में जो पॉइंट है इसको क्या है इधर येलो में थोड़ी देर तक आप होल्ड करो। होल्ड करने के बाद देखो भी नंबर ऑफ शेड्स ओपन हो गया। अभी इधर क्या है जो डार्क कलर है इसको ड्रैग करके इस पॉइंट के अंदर छोड़ देता हूँ। अभी समझो कौन सा भी कलर आप यूज कर रहे हो वो सब इधर क्या है डॉक्यूमेंट पैलेट आप लेने से इधर आपको मिल जाएंगे। तो उसके लिए क्या है इधर माउस राइट क्लिक करता हूँ, एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करना है, व्यू में आना है। व्यू में आके इधर क्या है कलर पैलेट है, इधर क्या है डॉक्यूमेंट पैलेट करके है, इधर क्लिक करता हूँ मैं। तो देखो भी ये डॉक्यूमेंट पैलेट आ गया। जो जो कलर आप इधर यूज कर रहे हो वो इधर बताएगा आपको। अभी देखो इस शेड को और थोड़ा डार्क करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में फिर से आता हूँ। अभी इस पॉइंट को क्लिक करता हूँ तो देखो भी ये आ गया। अभी इसमें क्लिक करता हूँ, क्लिक करके आपको क्या करना है इधर आना है। ये क्या है शो कलर व्यूज करके है, इधर आता हूँ। सो अभी इसमें क्या है के को क्या है एक फिफ्टी रखता हूँ मैं, फिफ्टी रख के ऐसे एंटर दे दिया मैंने। तो देखो भी ऐसा आ गया। अभी देखो इधर जो ग्रेडिएशन कलर आया है सेम ग्रेडिएशन मुझे इधर भी देना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इसको क्या है माउस राइट क्लिक से ऐसे होल्ड करके लेके आना है। इधर आने के बाद राइट क्लिक छोड़ देना है। अभी इसको क्या है कॉपी फिल लेयर बोलता हूँ तो ऐसा आ गया। अभी सेम शेड मुझे इधर भी लेना है, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इसको माउस राइट क्लिक से ऐसे ड्रैग करके इसके अंदर छोड़ता हूँ। अभी कॉपी फिल लेयर बोलता हूँ तो देखो अभी इधर भी आ गया। अभी सेम इसी तरह क्या है इसमें भी आपको लेना है, कॉपी फिल लेयर बोलता हूँ और इसमें भी लेता हूँ मैं, इसको भी ड्रैग करके राइट क्लिक से ड्रैग करके ड्रॉप किया मैंने। सो अभी इसमें कुछ एंगल्स चेंज करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर अभी ये देखो इधर लाइट कलर है तो इसको क्या है इधर डार्क कलर ऊपर लेना है और जो लाइट कलर है इसको इस तरफ नीचे लेना है। सो देखो भी ऐसे लिया मैंने। अभी क्या है इधर इस पॉइंट को ऐसे ड्रैग करके ये जो बॉटम में जो डिस्टेंस है इस डिस्टेंस तक लेता हूँ। अभी इस पॉइंट को क्या है इधर तक लेता हूँ मैं। सो देखो भी ऐसा ये दिख रहा है आपको, ऐसे इधर थोड़ा डार्क है और इधर लाइट है।
अभी देखो ये जो टॉप में जो पोर्शन है इसको जूम कर लेता हूँ, इसको क्लिक करता हूँ मैं। ये जो टॉप में जो पोर्शन है इसको सिलेक्ट किया मैंने। शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस सब्जेक्ट को भी सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ, येलो में थोड़ी देर तक होल्ड करो आप। होल्ड करके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको इस शेड को देता हूँ। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी ये जो बॉटम में है इसको भी शेड देना है मुझे, तो इसको क्या है क्लिक करता हूँ मैं। देखो अभी इस स्ट्रिप को सिलेक्ट करना है, शिफ्ट को होल्ड करते हुए इसको भी क्लिक करता हूँ। क्लिक करके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फिर से क्या है येलो में थोड़ी देर तक होल्ड करता हूँ। अभी इसमें क्या है थोड़ा डार्क शेड दिया मैंने। अगर समझो इससे इससे भी थोड़ा डार्क आपको करना है तो आप क्या है इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में आना है आपको। आके इधर आता हूँ, ये क्या है फिल कलर्स करके है, इधर आता हूँ, इसमें क्या है शो कलर है। सो इधर क्या है मैं ब्लैक देता हूँ, यानी के में क्या है एक समझो अभी एटी परसेंट दिया मैंने, थोड़ा डार्क हो गया अभी। सो इतना होने के बाद अभी क्या है इन सबको सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके जो आउटलाइन है इसको रिमूव करना है, तो क्रॉस मार्क पे आके माउस राइट क्लिक करो, सेट आउटलाइन कलर बोलो, तो ऐसे देखो लाइन रिमूव हो गया अभी। अभी ये जो डार्क पोर्शन है इसको थोड़ा एक्सटेंड करना है मुझे, तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ, आके इधर इस डिस्टेंस तक लेना है आपको। तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी इसको क्या है बैकग्राउंड क्या करता हूँ एक ब्लैक रख के देखता हूँ मैं। सो इसमें देखो अभी एक ब्लैक शेड देता हूँ मैं, एक बॉक्स लिया मैंने। अभी इसको सिलेक्ट करके कलर दिया, शिफ्ट पेज डाउन करता हूँ तो देखो अभी ऐसा आ गया। अभी आपको क्या करना है, इन सबको सिलेक्ट करके कंट्रोल जी करना है, तो ग्रुप हुआ है। अभी इसको कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे नीचे लेता हूँ, माउस राइट क्लिक करो तो और एक कॉपी बन गया। अभी इसको क्या है थोड़ा ऐसे नीचे डिस्टेंस लेता हूँ मैं, सो थोड़ा गैप रखना है। गैप रख के अभी मैं क्या करता हूँ इधर ट्रांसपेरेंसी टूल लेके इधर क्लिक करके इसे ड्रैग करता हूँ मैं। ड्रैग करने से देखो ये ट्रांसपेरेंट बन रहा है, जैसे रिफ्लेक्शन जैसा ये दिखता है। सो अभी देखो इतना लेने के बाद अगर समझो आपको ब्लैक बैकग्राउंड नहीं चाहिए तो आप क्या है इसको रिमूव करके भी एक बार देख लेना आप। तो देखो अभी इस तरह क्या है आप एक थ्री डी रिबन को आप बना सकते हैं, जैसे ये स्विर्ल हुआ है वैसा आपको दिख रहा है। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।